Hello and welcome to Bollygrad Studioz. दोस्तों, बॉलीवुड फिल्मों के Sequel बनना आम बात है। हर साल किसी न किसी फिल्म के Sequel की Announcement की जाती है और अभी हाल ही में फिल्म मेकर रितेश सिधवानी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक्टर, लेखक, डायरेक्टर फरहान अख्तर की तस्वीर पोस्ट की, जिसमें फरहान लैपटॉप पर काम करते नजर आए। उन्होंने लोगों से कैप्शन में पूछ ही लिया कि बताइए वो क्या काम कर रहे हैं। इस पर लोगों ने कयास लगाया कि फरहान डॉन के Sequel पर काम कर रहे हैं। वैसे ऐसी बहुत सी फिल्में हैं जिनके सीक्वल्स जल्द आने वाले हैं। वहीं कुछ फिल्में ऐसी हैं जिनके Sequel का लोग बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन Sequel के बारे में जिनका मच मच अवेटेड कर रहे हैं पब्लिक, लोग और फैंस। लिस्ट में नंबर वन पे है HERA PHERI 3. अक्षय कुमार, परेश रावल और सुनील शेट्टी स्टारर फिल्म हेरा फेरी और हेरा फेरी टू, जिसने दर्शकों को बहुत हंसाया था। श्याम, बाबूराव और राजू का किरदार आज भी लोग भूले नहीं हैं। इसके दूसरे पार्ट का एंड कुछ इस तरह हुआ कि लग रहा था बहुत जल्द इसका तीसरा पार्ट आएगा। हालांकि दर्शक इसके तीसरे पार्ट का इंतजार बहुत लंबे समय से कर रहे हैं। नेक्स्ट है DON 3. शाहरुख खान के करियर की हिट फिल्मों में एक ये भी फिल्म रही है। इसका Sequel भी लोगों को बहुत पसंद आया था। इस फिल्म में शाहरुख खान के अलावा प्रियंका चोपड़ा, लारा दत्ता, बोमन ईरानी नजर आए थे। ग्यारह साल हो गए इस फिल्म के Sequel को आए हुए। अब दर्शक इसके तीसरे पार्ट का बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अब देखना है कि मेकर्स कभी इसकी Announcement करते हैं। KRRISH 4 ऋतिक रोशन के करियर की सुपरहिट फिल्म रही क्रिश के अब तक के तीन पार्ट आ चुके हैं। तीसरे पार्ट में ऋतिक के अलावा प्रियंका चोपड़ा, कंगना रनौत, विवेक ओबरॉय जैसे शानदार एक्टर थे। काफी दिनों से चर्चा चल रही है कि Rakesh Roshan KRRISH 4 और क्रिश फाइव जल्द शुरू करने वाले हैं, लेकिन अभी तक इसके बारे में कोई भी ऑफिशियली Announcement नहीं की गई है। Next and last, Dhamaal four. Sanjay Dutt, Riteish Deshmukh, Arshad Warsi, Javed Jaffrey starrer film Dhamaal को रिलीज हुए पंद्रह साल का समय बीत चुका है। इस फिल्म ने दर्शकों को बहुत हंसाया है। इसके बाद डबल धमाल, टोटल धमाल भी आई, लेकिन इसकी कहानी और कास्ट सब अलग। अब इसके चौथे पार्ट का लोग बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अब देखना है कि इन सभी सीक्वल्स की Announcement कब होती है और कब फाइनली हमारे सामने फिल्म आती है। वेल, आप किस फिल्म के लिए, किस Sequel के लिए ज्यादा एक्साइटेड है, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राय जरूर शेयर करें। Thank you so much. देखते रहें Bollygrad Studioz.